हेलो मित्रों, UPssscclasses में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज मैं बहुत ही महत्वपूर्ण एग्रीकल्चर से एग्रीकल्चर से आपका टॉप फोर्टी क्वेश्चन सम्मिलित किया हूँ। ये इतने महत्वपूर्ण हैं कि ये सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो आप लोग इस चालीस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल रट लें अपनी जबान पर, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो परीक्षा देने में। तो चलिए मित्रों, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मित्रों, वीडियो शेयर करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, ताकि जो भी मैं अपलोड देता हूँ वह सबसे पहले आपको मिले। तो मित्रों, प्रश्न नंबर फर्स्ट है कि और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है। यह एक लेख लेख है, और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं। यह किसका उदागर है? यह उदागर किसका है? तो इस चारों ऑप्शन को आप लोग देख लीजिए, शायद आप लोगों ने समझ लिया होगा। तो इसका राइट आंसर जो है मित्रों, वो ऑप्शन नंबर ए है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं। प्रश्न नंबर टू है कि भारत में रजत क्रांति किससे संबंधित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। तो भारत में रजत क्रांति जो मित्रों है वो आपका ऑप्शन नंबर बी, अंडा और चिकन का उत्पादन से संबंधित है। चिकन उतना फेमस नहीं है, अंडा ज़्यादा फेमस है मित्रों। तो भारत में रजत क्रांति जो है अंडे उत्पादन में बढ़ावा के लिए जो है लाया गया था। प्रश्न नंबर तीन है कि केसर के लिए पौधों का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न नंबर तीन का जो राइट आंसर होगा मित्रों, वो ऑप्शन नंबर आपका है डी, यानी वर्तिकाग्र का प्रयोग जो है केसर के लिए लाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न नंबर चार है मित्रों कि महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख निम्न में से किस प्राचीन ग्रंथ में हुआ है? आप चारों ऑप्शन देख लीजिए, फिर मैं उत्तर बताता हूं। तो प्रश्न नंबर चार का जो राइट आंसर है मित्रों, ऑप्शन नंबर ए है सतपथ शतपथ ब्राह्मण में जो है महाजनी प्रथा का उल्लेख किया गया है। प्रश्न नंबर पाँच है कि ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर पाँच का जो राइट आंसर है मित्रों, वो ऑप्शन नंबर है डी, यानी अमरूद का। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर छः कि कृषि कार्य में लगे ट्रैक्टर की आवाज़ किस स्तर से अधिक नहीं होनी चाहिए? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है मित्रों ये, इसको आप लोग बिल्कुल रट लीजिएगा। तो छः नंबर का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए है नब्बे डेसिबल। मित्रों, जो ध्वनि की इकाई है या ध्वनि का मात्रक है वो डेसिबल है, तो नब्बे डेसिबल से जो है ट्रैक्टर की आवाज़ अधिक नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि मनुष्य जो है नब्बे डेसिबल से ज़्यादा सुनेगा तो उसे दिक्कत होगी, इससे ध्वनि प्रदूषण होने लगेगा। प्रश्न नंबर सात है सेंट्रीफ्यूगल पंप का पानी निकालने के लिए कब प्रयोग किया जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर सात का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर है ए। ए ऑप्शन नंबर में क्या कहा गया है? जब पानी का स्रोत और निकास दोनों ज़्यादा हो। जब पानी का स्रोत यानी गहराई और निकास उठाने के लिए यानी फेंकने के लिए दोनों ज़्यादा हो तो उस समय सेंट्रीफ्यूगल पंप का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर नेक्स्ट देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ कि धान में भूसी का प्रतिशत अनुमानतः कितना होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आठ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी प्रतिशत। प्रश्न नंबर नौ, चावल के उन्नत बीज की प्रति हेक्टेयर बीजारोपण दर है, यानी नर्सरी तैयार करने के लिए प्रति हेक्टेयर हमें कितने किलोग्राम बीज की आवश्यकता पड़ती है? प्रश्न नंबर नौ का राइट आंसर जो होगा मित्रों ऑप्शन नंबर है बी पंद्रह किलोग्राम। चलिए प्रश्न नंबर दस देखते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जा सकता है? निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जा सकता है? इसमें कौन सा फसल होना चाहिए मित्रों? तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर दस का बिल्कुल राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर है ए, खीरा को उगाया जाता है। प्रश्न नंबर ग्यारह है, पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? पूसा रसराज मित्रों खरबूजा का जो है उन्नत किस्म है। प्रश्न नंबर बारह है कि उत्तर भारत में गेहूं के फसल की हेर फेर किससे की जाती है? उत्तर भारत में गेहूं की फसल की हेर फेर किससे की जाती है? प्रश्न नंबर बारह का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है, इनमें से कोई नहीं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका मित्रों, एक हार्स पावर बराबर होता है, किसके बराबर होता है? आप लोग सबको याद होना चाहिए, तो सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। प्रश्न नंबर चौदह है कि कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में कौन-कौन से राज्य अग्रणी है? तो कूड़े से हरित ऊर्जा जो है मित्रों वो आपका राज्य है uttar pardesh और पंजाब। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है। प्रश्न नंबर पंद्रह है मित्रों कि वैज्ञानिक अनुमान से इस ग्रह पर कितने वृक्ष हैं? वैज्ञानिक अनुमान ने लगाया है कि इस ग्रह पर जो है कितने वृक्ष हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर होगा मित्रों ऑप्शन नंबर है सी चार सौ बिलियन। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर सोलह है कि कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि से खाना बनाया जाता है? प्रश्न नंबर सोलह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो मित्रों सोलह का राइट आंसर होगा आपका ए, इकहत्तर प्रतिशत जो है परिवार में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि से खाना बनाया जाता है। प्रश्न नंबर सत्रह है कि केवल कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में मिट्टी के तेल से खाना बनाया जाता है? प्रश्न नंबर सत्रह का राइट आंसर है एक परसेंट ए। प्रश्न नंबर अट्ठारह कि जाबो ग्रामीण खेती करने का तरीका कहाँ विद्यमान है? जाबो ग्रामीण खेती करने का तरीका कहाँ विद्यमान है? ऑप्शन नंबर अट्ठारह जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी नागालैंड में। चलिए प्रश्न नंबर उन्नीस देखते हैं इसी के साथ कि किसान चैनल का प्रधानमंत्री द्वारा कब उद्घाटन किया गया? किसान चैनल एक आता है मित्रों, तो प्रधानमंत्री ने जो है कब उसका उद्घाटन किया है? तो 19 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी 26 मई 2015 को उद्घाटन हुआ है किसान चैनल का। प्रश्न नंबर 20 है कि निम्नलिखित में से कौन से दो जुताई के प्राथमिक उपकरण हैं? ऑप्शन मोल्ड बोल्ड, हल और डिस्क हैरो, और बी है डिस्क हल और डिस्क हैरो, सी है डिस्क हैरो और कल्टीवेटर, डी है मोल्ड बोल्ड हल और मृदा खुदाल यानी सब साइलर। तो 20 का जो राइट आंसर होगा मित्रों ऑप्शन नंबर है ए मोल्ड बोल्ड हल और डिस्क हैरो जो है प्राथमिक उपकरण है जुताई के। चलिए प्रश्न नंबर 21 कि सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार कौन सी प्रणाली श्रेयस्कर है सिंचाई जल प्रयोग के लिए? तो इसका राइट आंसर जो होगा मित्रों 21 का वो ऑप्शन नंबर है बी ड्रिप प्रणाली, क्योंकि इस विधि में जो है लागत तो ज़्यादा लगता है मित्रों, लेकिन सिंचाई जो है पानी की बहुत बचत होती है। प्रश्न नंबर 22 है कि मिट्टी का कटाव सर्वाधिक किस प्रकार की मिट्टी में होता है? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट होना चाहिए मित्रों कि बलुई मिट्टी में सबसे ज़्यादा जो है कटाव होता है। प्रश्न नंबर 23 है कि भारत में कुल सिंचित क्षेत्र है कितना प्रतिशत है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो 50% मित्रों सिंचित क्षेत्र है। चलिए प्रश्न नंबर 24 भी देख लेते हैं कि इस प्रदेश में प्रचलित धरातल की माप में से कौन सी सही नहीं है? इस प्रदेश में प्रचलित धरातल की माप में से कौन सा सही नहीं है? मतलब ये माप दिया है, मेजरमेंट दिया है मित्रों। ए है 20 कंचबासी इक्वल टू बिस्वी, 20 बिस्वी बराबर 10 बिस्वा, और सी है 20 बिस्वा बराबर 1 बीघा, और डी है 1 बीघा बराबर 55 गुणे 55 वर्ग गज। तो इसका राइट आंसर जो होगा मित्रों होगा सी 20 बिस्वा बराबर 1 बीघा, ये मेजरमेंट सही है। चलिए प्रश्न नंबर 25 कि वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को क्या कहते हैं? प्रश्न नंबर 25 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसको कहते हैं मित्रों फसल रोपण अनुक्रम। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है। प्रश्न नंबर 26 है कि प्रति वर्ष भारत में कितना कृषि का कूड़ा और खत पर खरपतवार निकलता है? ट्वेंटी सी इसका राइट आंसर होगा 350 मिलियन टन।
प्रश्न नंबर ट्वेंटी सेवन है कि भारत में ग्राम पंचायतों की कुल संस्था है, कितना संस्था है? ट्वेंटी सेवन, तो इनमें से कोई नहीं है, मतलब ये सब नहीं है, इससे अलग ही कुछ है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है कि भारत में कुल वन क्षेत्र कितना है? ट्वेंटी एट का राइट आंसर होगा मित्रों डी की उपरोक्त में से कोई नहीं है, यानी इतना भी वन क्षेत्र नहीं है। प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन है कि कुल खेती क्षेत्र क्षेत्र से तात्पर्य है। कुल खेती क्षेत्र से क्या तात्पर्य है मित्रों? आप लोग ऑप्शन देख लीजिए बढ़िया से, फिर बताइए। तो ट्वेंटी जो है नाइन का है वो सी है कि वर्ष में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र प्लस वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई हो, मतलब शुद्ध क्षेत्र में वर्ष भर में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र और उसी खेत पर एक से ज़्यादा बार जो है किया गया खेती जो है वो कुल खेती क्षेत्रफल से तात्पर्य होता है। प्रश्न नंबर थर्टी है कि निम्न में से कौन सी रूट क्रॉप नहीं है, जड़ क्रॉप नहीं है मित्रों, तो इसका राइट आंसर क्या होगा थर्टी का, तो वो है आपका एक, यानी गन्ना जो है रूट क्रॉप नहीं है, बाकी सब रूट हैं। प्रश्न नंबर थर्टी वन, गेहूं में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो बारह प्रतिशत होता है मित्रों, ए बिल्कुल राइट है। थर्टी टू है कि परिक्षेत्रीय मुद्रा और परिक्षेत्रीय मुद्रा को और क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। थर्टी टू इसका राइट आंसर है, इसको बोलते हैं मित्रों ट्रांसपोर्टेड मृदा, ट्रांसपोर्टेड मृदा बोलते हैं परिक्षेत्रीय मृदा मुद्रा को ट्रांसपोर्टेड मृदा बोलते हैं। प्रश्न नंबर थर्टी थ्री है, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि एन पी के के किस अनुपातिक प्रयोग की संस्तुति की गई है। एन पी के की यानी नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास के किस अनुपातिक प्रयोग की संस्तुति की गई है। थर्टी थ्री का राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, सिक्स अनुपात थ्री अनुपात एक। थर्टी फोर है कि पूसा रूबी किसकी उन्नत किस्म है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ये है आपका टमाटर का, आप लोग याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर पैंतीस में पढ़ लेता हूं कि एक थ्रेसर द्वारा दानों का अधिक नुकसान होता है यदि, यदि आप याद रखिएगा क्यों नुकसान होता है, इसकी गति अधिक हो, इसकी गति मंद हो, पकी फसल को थ्रेसर में डालने में कमी हो, दाना निकालने की गति अत्यधिक हो, तो इसका राइट आंसर जो होगा मित्रों वो होगा कि दाना निकालने की गति अगर अत्यधिक हो तो दाना ज़्यादा टूटते हैं। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स है कि दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन कौन सा है? तो वो है आपका क्लो क्लोरपाइरिकस, क्लोरपाइरिकस। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन है मित्रों कि इनमें से कौन ग्रामीण विकास का वर्तमान काबीना यानी कैबिनेट मंत्री है? प्रश्न नंबर थर्टी सेवन का राइट आंसर जो होगा मित्रों वो है चौधरी बीरेंद्र सिंह।
प्रश्न नंबर थर्टी एट है कि फसल कटाई परीक्षण, क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट किस लिए किए जाते हैं? फसल कटाई कटाई परीक्षण किस लिए किए जाते हैं मित्रों? इसका राइट आंसर क्या होगा? आप लोग ऑप्शन देख लीजिए फिर बताइए। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो है उपज, उपज का अनुमान लगाने के लिए जो है फसल कटाई परीक्षण करते हैं, उपज का अनुमान लगाने के लिए। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन है कि आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो वो आपका प्रतापगढ़ में होता है। और फोर्टी है खसरा और खतौनी कौन तैयार करता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो खसरा और खतौनी आपका कानून गो और लेखपाल तैयार करते हैं। तो ये है मित्रों आपके एग्रीकल्चर से टॉप फोर्टी क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। मित्रों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और सब अपने सभी मित्रों के साथ शेयर भी करिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching my video.